हे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। एक और नई वीडियो के साथ आ चुका हूं और इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं टीवीएस की तरफ से आने वाली इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में, जिसका नाम है TVS iQube। दोस्तों, इस टाइम काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक स्कूटर का डिमांड चल रहा है, जिनमें से TVS iQube एक है। दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में सारी डिटेल कवर करेंगे, इस दिवाली किस तरह के ऑफर आ रहे हैं, कितना आपको बेनिफिट मिलने वाला है और आपको रेंज क्या दे पाएगी। दोस्तों, जैसे फेस्टिवल मंथ चल रहा है और इस फेस्टिवल जो है तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिस्काउंट लेकर आ चुका है टीवीएस मोटर। और यदि आप टीवीएस की एक इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का प्लान कर रहे हो ना, तो आप बेशक ले सकते हो। दोस्तों, कई लोग कमेंट करेंगे कि बजाज चेतक का भी वीडियो लाओ। इसके पहले मैंने बजाज चेतक का ऑफर प्लस वीडियो शेयर कर दिया, तो वो जाकर देख सकते हैं यदि आप बजाज चेतक वाले हो तब। तो चलिए इसकी वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जो हमारे पास है iQube नॉर्मल है, जो कि जीरो नाइन के नाम से जानते हैं और सिंगल बैटरी इसमें लगी हुई है, यानी कि इसमें जो बैटरी है 2.9 किलोवाट की है। वेल दोस्तों, इस बैटरी पैक के साथ इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में 70 से 75 किलोमीटर का ट्रू रेंज मिल पाएगा। तो हम पहले इसका लुक देख लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं स्पेसिफिकेशन वाइज। यदि अपन फ्रंट प्रोफाइल से बात करते हैं तो फ्रंट फ्रंट प्रोफाइल आप देख लो कुछ इस टाइप से मिलता है, जो कि यदि आप एक रोबोटिक टाइप से इसमें लुक देने की कोशिश किया है और दिया भी गया है, जो कि यदि आप देखेंगे ना तो पूरा रोबोट एक आपको फील होगा कि आप रोबोट देख रहे हो। यहाँ पर फ्रंट में ऊपर हेड मिल जाता है, जिसमें से ये डे रनिंग लाइट्स दी गई है, प्लस आपको ये वाइजर मिल जाता है। यहाँ पास स्मार्ट कनेक्टिविटी का ये पहले से एक स्टिकर दिया गया है, जो कि टीवीएस के सभी मॉडल पे ये स्मार्ट कनेक्टिविटी का स्टिकर यहाँ ऊपर दिया जाता है। तो इधर देखेंगे तो टीवीएस की ये लोगो दिया गया है। यहाँ आपको बड़ा सा फेयरिंग दिया गया है, जिसमें से डबल टोन दिया गया है। यहाँ पास ब्लैक पेनो के साथ दिया गया है, प्लस इधर देखेंगे और यहाँ पास iQube की ये बैजिंग दिया गया है। वेल दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में एलईडी लाइट्स मिल जाती है, जो कि एक छोर से दूसरे छोर कनेक्टेड दिए गए हैं। विथ इसके साथ टर्न इंडिकेटर्स लाइट्स भी इसी में अटैच है, अलग से आपको इंडिकेटर्स नहीं दिए गए। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में यदि आप रूरल एरिया में यूज़ करते हो, इस लाइट की जो थ्रो है ना वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। वेल दोस्तों, इसके साथ यदि आप फ्रंट में देखते हो तो ये जो फेंडर मिल जाता है उसकी क्वालिटी बहुत प्रीमियम रखी गई है। प्लस इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में फ्रंट में जो टायर्स मिल जाते हैं वो टीवीएस के दिए गए हैं। और इसकी साइजिंग की बात करी जाए तो नब्बे नब्बे बारह का दिया गया है। और इधर यदि आप देखेंगे तो डिस्क ब्रेक ये मिल जाता है। वेल दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में अलॉय व्हील की बात की जाए, जिसकी डिज़ाइन काफ़ी ठीक रखी गई है। और यदि आप इस ओर से देखते हो ना तो इस ये थोड़ा सा एक अलग फील दिखाता है, जैसे जुपिटर में आता है सेम उसी तरह ये लुक कनेक्ट करने की कोशिश किया है।
वेल दोस्तों, अब हम side profile देख लेते हैं। side profile इस स्कूटर में हमको iQube electric का इधर एक अलग से लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि आपको इलेक्ट्रिक का याद दिला ही देगा। बड़ा सा यहाँ पास आपको पैनल से मिल जाता है। इधर आपको कुछ एग्जॉस्ट दिया गया है जिसके हेल्प से इधर एयर जाएगी जब जो कि बैटरी तक पहुंचेगी। वेल दोस्तों, रेयर प्रोफाइल देख लो, पीछे का कुछ आपको ऐसे लुक मिल जाता है। आगे जैसे पीछे ही कनेक्ट किया गया है, जैसे कि एक छोर से सेकंड छोर तक यहाँ टेल सेक्शन दिया गया है जिसमें से इंडिकेटर साथ में मिलते हैं। वेल दोस्तों, एक बारी मैं आपको ग्लो कर कर दिखाता हूँ कैसे इंडिकेटर या इसकी टेल सेक्शन है। इंडिकेटर की बात करी जाए तो कुछ आपको इस टाइप से मिल जाते हैं जो कि फुल्ली एलईडी ही दिए गए हैं। गाइस, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में एक आपको यहाँ पास नंबर प्लेट के लिए ऑप्शन मिल जाता है। दूसरी ओर देखेंगे तो रिफ्लेक्टर दोनों ही ओर दिया गया है। टीवीएस की इधर आपको एक लोगो दिया गया है। अब हम आ जाते हैं मेन पॉइंट की, जो कि एक इलेक्ट्रिक स्कूटर का धड़कन बोल सकते हैं, ये जान बोल सकते हैं, मोटर। गाइस, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में हब मोटर दी गई है जो कि 4 किलोवाट की है और जितने भी मॉडल टीवीएस की ओर से आते हैं सेम ही मोटर प्रोवाइड करी जाती है। थोड़ी सी बैटरी स्पेसिफिकेशन वाइज चेंज है रहती है बस। और इसमें देख लो, ये कुछ आपको मोटर मिल जाती है, इधर आपको डबल सस्पेंशन मिल जाते हैं। सबसे पसंद मेरे को इस स्कूटर में ये आ जाता है कि जो टीवीएस की यहाँ पास एक अलग से ये ट्यूनिंग मिल जाती है ना, वो इलेक्ट्रिक बहुत ही ज़्यादा कनेक्ट करती है जितने भी कस्टमर होते हैं उनको, क्योंकि ये जब रात में चलती है ना वो अलग ही फीलिंग आ जाती है। जब आप इसको चार्जिंग में लगाते हो तब भी ये इलेक्ट्रिक आपको यहाँ पास ये ग्लो होते हुए दिखाई देगा। सेंटर स्टैंड का ऑप्शन मिल जाता है, Side Stand का ऑफर मिल जाता है, जो कि Side Stand आपको यहाँ पास सेंसर वाला मिलेगा। यदि Side Stand आप इस, इस स्कूटर Side Stand में इस स्कूटर को पार्क करते हो तब यह स्कूटर आगे नहीं बढ़ने वाला। एक सेफ्टी पर्पस होता है इलेक्ट्रिक स्कूटर में, क्योंकि ये नॉइस वगैरह तो करती नहीं, इस वजह से। इधर आपको देख लो, दोनों साइड आपको फुटरेस्ट देखने को मिलेगी, इधर और उधर, और यहाँ पास लेडीज फुटरेस्ट भी इस स्कूटर में दिए जाते हैं। गाइस, जब भी हम एक इलेक्ट्रिक स्कूटर लेते हैं, अपने फैमिली के लिए भी लेते हैं, आप फैमिली मेंबर में सभी बंदे यूज़ कर सके इस हिसाब से, तो इसमें आप देख सकते हैं इसकी जो सीट है ना भाई, एकदम प्रीमियम वाली है और फैमिली के लिए काफ़ी बेहतरीन रहने वाली है। यदि आप मेरे हाइट के हो या आपके घर में कोई ऐसा है जिनकी हाइट छोटी है बड़ी है, तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो। और इसका जो कंफर्ट है ना भाई, वो काफ़ी बेहतरीन है। इसके बाद आप देखो, मेरी हाइट ज़्यादा तो नहीं बट ठीक है, यदि कोई मेरे से भी छोटा होता है तो आप देख लो कोई दिक्कत होगी नहीं, क्योंकि स्कूटर कई लोगों को ऐसा लगता है कि फैमिली में कोई लेडीज़ चलाती हैं, कई सिस्टर चलाती हैं, तो उनके लिए वो दिक्कत होने वाली नहीं है, पैर आसानी से पहुंच पाएंगे। आपको ओला जैसे नहीं है कि सीट बहुत ऊंची दे देना और किसी के पैर ही वहां तक नहीं पहुंचना, तो ये दिक्कत आपको इस स्कूटर में देखने को नहीं मिलेगा।
प्लस पुशनिंग की बात करी जाए तो इस सीट की पुशनिंग काफ़ी ठीक है। यदि आप सिंगल चार्ज में या फिर 30 से 40 किलोमीटर आप राइड करना चाहते हो तब आपको ऐसी दिक्कत वाली बात आएगी नहीं, एकदम कंफर्ट सीट है। अब हम बात कर लेते हैं कितने लोग इसमें बैठ सकते हैं। भाई इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आप तीन लोग तो आसानी से बैठ सकते हो, क्योंकि सीट पहले देख लो, सीट तो काफ़ी बड़ी है, तो आपको ऐसी कुछ दिक्कत होगी नहीं दो लोगों के साथ या तीन लोगों के साथ। अब हम इस स्कूटर की थोड़ा बूट की बात कर लेते हैं। बूट के लिए आपको ये की की ज़रूरत होगी, आप इधर से एक्सेस करोगे, यहाँ पास एक पोर्ट दिया गया है और इसको आपको ओपन करना। देन इतना बड़ा आपको इस स्कूटर में बूट स्पेस देखने को मिलता है, जो कि समथिंग थर्टी टू लीटर के आसपास इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में स्पेस दे देता है। और यहाँ पास दो हेलमेट आसानी से रख पाओगे आप इसमें। अंडरनीथ स्टोरेज में यदि आप देखोगे तो यहाँ पास आपको एक यूएसबी पोर्ट्स मिल जाता है, जो कि अपने हिसाब से यदि आप अपने मोबाइल को चार्ज करने चाहते हो तो आसानी से कर सकते हो यहाँ से। और आपको ऐसा कुछ इसमें दिया नहीं है, एलईडी का सेटअप तो नहीं मिलता। वेल दोस्तों, अब हम इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें या दिखाऊं तो कुछ आपको इस टाइप से मिल जाता है। स्विच पोर्ट देख लो, इंस्ट्रूमेंट कंसोल TVS iQube की वेजिंग वगैरह के साथ ये इंटरफेस दिखता है टीवी, और कुछ आपको इस टाइप से ये दिखेगा जब आप स्कूटर को स्टार्ट करोगे तब। वेल आपको छोटी सी स्क्रीन मिल जाती है, ये टच नहीं है, टॉप मॉडल में आपको टच स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पास आप देख लो, पहले साइन है जो कि साइड स्टैंड में ये स्कूटर खड़ा हुआ है ना, इस वजह से है। अब हम थोड़ी सी साइड की बात कर लेते हैं। स्विच देखो काफ़ी प्रीमियम है, ये चारों इंडिकेटर ग्लो होने के लिए है, जो कि इसे हजर्ड स्विच बोलते हैं। वेल इधर पार्किंग की ये सेपरेट स्विच मिल जाती है, इधर मोड के लिए ये स्विच मिल जाती है। और इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में पास की एक की देखने को मिलती है, इंडिकेटर की स्विच मिलती है और ये हॉर्न की स्विच मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें इस स्कूटर में दी गई है। काफ़ी ठीक बनाया गया है, एकदम इंडियन कस्टमर के हिसाब से स्कूटर को डिज़ाइन किया गया है, बनाया गया है। काफ़ी ज़्यादा टफ नहीं है, अपने स्कूटर अपने फैमिली में आप किसी भी पर्सन को दे सकते हो। अब मैं इसके थोड़ी फंक्शन आपको दिखाऊं तो पहले तो आपको यदि स्टैंड हटाना होगा इसको ड्राइव मोड में आने के लिए, और एक ब्रेक को प्रेस इसमें दिखाई दे रहा है, एक आपको ब्रेक प्रेस करना होगा। देन इसके बाद आपको मोड की जो स्विच है ना उसको क्लिक करनी होगी। देन आप देखोगे ये आ जाएगा, स्कूटर स्टार्ट हो चुका है आगे बढ़ने के लिए। तो इसमें देख लो बैटरी परसेंटेज इधर दिखाई दे गई है, प्लस टाइमिंग भी आपको मेंशन करा गया है। इधर ऊपर यदि देखोगे तो यहाँ पास ब्लूटूथ का एक साइन बना गया है, बनाया गया है, जिसमें से आपका मोबाइल भी इससे कनेक्ट हो पाएगा। ये पास की की देख लो, इधर आपको देखने को मिलेगा, इधर टर्न इंडिकेटर्स का भी साइन दिया गया है। प्लस इधर देखो ऑडोमीटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर मिल जाता है, एवरेज स्पीड मिल जाती है। इसमें मोड्स जैसे दो मिलते हैं वो दिखाई देगा। इको मोड में आपको रेंज अभी मिलने वाली 75 किलोमीटर की मिल पाएगी। यदि आप पावर मोड में जाते 60 किलोमीटर का रेंज मिल पाएगा। दोस्तों ये 2.9 किलोवाट बैटरी पैक के साथ आता है। गाइस यदि आप इस स्कूटर में बड़ी बैटरी पैक के साथ जाते हो ना जो कि एस मॉडल आता है 3.4, या आप TVS iQube में ही अदर मॉडल आता है 3.4 वाला वर्जन, यदि उस पर जाते हो तो आपको 100 किलोमीटर की रेंज मिल पाएगी। अब हम बात कर लेते हैं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की स्पीड क्या होती है। तो इसकी जो स्पीड है ना, तो आपको करीबन 83 के आसपास टॉप स्पीड देखने को मिलेगी। आ, और इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में यदि आप इको मोड में चलते हो तब आपकी 45 के आसपास स्पीड होने वाली है और रेंज आपको मिल पाएगी 75 किलोमीटर के आसपास। वेल दोस्तों, चार्जिंग आवर की बात करें तो इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में 2.9 किलोवाट बैटरी पैक के साथ जो charging time लगने वाला है वो करीबन आपको 3 घंटे 15 मिनट के आसपास टाइम इस स्कूटर में लगेगा। और आपको चार्ज किधर से करना है, चार्ज के लिए ये ऑप्शन चार्जिंग पोर्ट्स का दिया गया है, जो कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को आप चार्ज कर पाओगे। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में पीछे यदि ब्रेक देखते हो तो आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक ही मिलते हैं और आगे डिस्क ब्रेक मिलते हैं। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको ऐसा टफ नहीं बनाया गया कि आपके फैमिली मेंबर में कोई ना यूज़ कर पाए, क्योंकि कई लोग बोलते हैं कि एक फैमिली स्कूटर मेरे को चाहिए, तो आपके लिए यह स्कूटर बेस्ट हो सकता है। दोस्तों अब हम प्राइसिंग वगैरह की बात करें तो इसका जो प्राइस स्टार्ट होता है सतना में वो 94,999 रुपीज़ से स्टार्ट होता है। प्लस टीवीएस मोटर एक बड़ा ऑफर लेकर आ गया है, जिसमें से आपको अप टू 25,000 तक कैश बैक डायरेक्ट मिल पाएगा। परचेस होने के बाद आपको ये चीज़ मिलेगी, आप डिस्क्रिप्शन पे देख सकते हैं और डायरेक्ट TVS iQube के वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं। Guys, TVS iQube electric scooter यदि आप परचेस करते हो तो आपको वारंटी क्या मिलती है। इस स्कूटर में आपको 3 साल की बैटरी की वारंटी मिल जाएगी, प्लस इसके साथ आप इस स्कूटर में एक्सटेंड भी वारंटी करा सकते हो। तो वारंटी का जो सीन है, जितनी भी कंपनी है, जैसे आपका बजाज हो गया, टीवीएस हो गया और एथर हो गया, तीनों कंपनी की यदि बात करूँ तो सेम ही आपको बैटरी वारंटी, मोटर वारंटी और चार्जर वारंटी प्रोवाइड करती है। सो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगे, यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त फैमिली मेंबर के साथ इस स्कूटर की वीडियो शेयर कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद।